सो है गाइस, स्वागत आपका एक और फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में बात करेंगे IRCON इंटरनेशनल लिमिटेड और साथ में डिस्कस करेंगे भी दूसरा जो रेलवे स्टॉक है Railtel corporation of India limited. आप लोग देखोगे दोनों शेयर ही आज के दिन हमें क्रैश होते हुए नजर आए हैं, because ये दोनों ही नहीं भाई, पूरा का पूरा जो रेलवे काउंटर है लगभग लगभग सभी स्टॉक्स में करेक्शन रही है। RVNL हो, IRFC हो, IRCTC हो, टीटागढ़ हो, Railtel Corporation हो। और एक चीज़ और, अभी आप लोगों ने एक चीज़ और नोट की होगी, बहुत सी कंपनियों के आज जो सर्किट फिल्टर वो भी चेंज हुए हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट फिर से हो गए हैं। तो अभी यहाँ से इन शेयरों में आगे के लिए क्या स्ट्रेटजी अपनानी चाहिए, IRCON इंटरनेशनल में कहाँ पर वेस्ट एंट्री के, ठीक है जी, ऑप्शन बन रही हैं, रेलटेल के अंदर क्या करना चाहिए। रेलटेल तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हाई हो चुका था, एक हाई लेवल के ऊपर था, वहाँ से स्टॉक में अभी के टाइम करेक्शन बन रही है, तो क्या करे क्या नहीं, तो चलिए जानते हैं डिटेल में। सबसे पहले आपको जानकारी दे देते हैं अभी ऑर्डर से रिलेटेड, क्या ऑर्डर है, क्या कहाँ पर क्या कंपनी कर रही है। और उससे पहले यहाँ पर देखोगे IRCON इंटरनेशनल में भी आज अच्छा खासा फॉल बना है, 4.7 मिलियन के आसपास की वॉल्यूम भी आई है। एक खबर भी आई थी भी शनिवार के दिन, जो अश्विनी वैष्णव जी उनकी तरफ से एक बड़ा ऐलान किया है, उसके बारे में भी आपको बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं ऑर्डर डिटेल। तो यहाँ पर आप लोग देखो तो आप बिजनेस जी बिजनेस की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आपको अपडेट मिल रही है। और इसके साथ साथ आप लोग जो अभी Railtel Corporation की ऑफिशियल वेबसाइट है या फिर आप लोग देखोगे NSE BSE exchanges की साइट्स के ऊपर भी नोटिस आपको इसका मिल जाएगा। तो रेलवे PSU को मिला बड़ा ऑर्डर, शेयर में हुई हलचल, साल भर में 300% दे चुका है रिटर्न। तो कौन से स्टॉक को लेकर अपडेट आई है, यह भी Railtel Corporation को लेकर। Railtel Corporation को लेकर स्टॉक ने एक्सचेंज को बताया कि उसे उड़ीसा की स्टेट जो ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी से एक बड़ा ऑर्डर मिलते हुए नजर आया है, ठीक है। और इस ऑर्डर के जरिए यहाँ पर आप लोग देखोगे क्या देखने को मिला है, ठीक है, ऑर्डर मिला है कंपनी को। और इस खबर के बाद जो रेलटेल के स्टॉक में हलचल देखने को मिल रही है, लेकिन फिर भी आप लोग रेलवे PSU stock की शुरुआत हरे निशान में हुई, लेकिन उसके बाद तो देखो भी मुनाफा वसूली का ये स्टॉक भी शिकार हुआ, जैसे अदर रेलवे स्टॉक्स में हुआ है, पैनिक सेलिंग क्रिएट हो गई फिर तो सभी में, और शेयर करीब दो फीसदी नीचे कारोबार कर रहा था। ये मार्केट टाइम की खबर भी जब आई थी, लेकिन आप लोग देखोगे जो क्लोजिंग आई है वो तीन साढ़े तीन परसेंट की गिरावट में हुई है अभी Railtel Corporation की, ठीक है। तो ये आप लोग देखोगे भी ऑर्डर मिला कंपनी को 87.9 करोड़ का, ठीक है। और यहाँ पर जो कंपनी करेगी वो यहाँ पर देख सकते हो भी कंट्रोल जो कमांड कंट्रोल सेंटर अपग्रेडेशन और इंटेलिजेंट जो एनफोर्समेंट मैनेजमेंट सिस्टम लागू करने के लिए जो अभी मिला है। और ऑर्डर अलॉट होने की तारीख से 365 दिन के भीतर जो अभी ये काम पूरा करना है कंपनी को। तो ये खबर चलिए अब आपको दिखाते भी अश्विनी वैष्णव वाली न्यूज़।
तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी आ, कल के दिन भी मैंने आपको एक बात बोली, सुबह भी मैंने आपको एक ही बात बोली जब रेलवे स्टॉक्स के ऊपर मैंने वीडियो बनाया, ठीक है। आने वाले वर्षों में एक हज़ार से अधिक अमृत भारत ट्रेनें बनाई जाएंगी, अश्विनी वैष्णव जी की तरफ से आप लोग देखोगे दो तारीख को ये अपडेट जारी की गई थी, ठीक है, एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया। तो अब आपको मैं बताता हूँ भी मैंने ये वीडियो बनाया उसके बाद कमेंट आ रहे हैं न्यूज़ें पॉजिटिव आ रही है लेकिन स्टॉक फिर भी टूट रहे हैं। ऐसा भाई आप लोगों को तो पता है क्या है, आपकी क्या थिंकिंग है, हम जिस भी स्टॉक में लगाए पैसा, जिस भी कंपनी में पैसा लगाए, सिर्फ हमें रिटर्न रिटर्न मिले, लॉस तो हो ही ना, आपकी ये थिंकिंग है। लेकिन स्टॉक मार्केट में अगर ऐसी थिंकिंग लेकर आओगे ना भाई, उजड़ने के सिवाय कुछ भी नहीं है। तो इसलिए मार्केट से दूर हो अगर आपकी ये थिंकिंग है। ये मैंने उन भाइयों को बताया था, ये जो न्यूज़ आई है ये उनके लिए मोटिवेट करने वाली जो भाई ऊपर के भाव से फंस चुके हैं, ठीक है, जिन्होंने हाई प्राइस से स्टॉक खरीद लिया है, अब उनको ऐसा लग रहा है कि स्टॉक अब यहाँ से चलेंगे ही नहीं। तो इसलिए एक लॉन्ग टर्म ग्रोथ जो है इस पूरे के पूरे सेक्टर में बहुत तेजी बनेगी, ठीक है, लॉन्ग टर्म ग्रोथ है इसके अंदर अभी भी मैं आपको बोल रहा हूँ, लॉन्ग टर्म में स्टॉक अभी और चलेंगे ये, ठीक है। तो जो ये एक हज़ार नई ट्रेनें आएंगी भारत के अंदर लॉन्च की जाएंगी, ठीक है, न्यू ट्रेनें आएंगी, क्या वो एक दिन का प्रोजेक्ट है क्या क्या वो एक महीने का प्रोजेक्ट है, क्या वो छः महीने का प्रोजेक्ट है? सालों लग जाएंगे भाई, ठीक है। इसलिए बोल रहा हूँ दो तीन साल जिन्होंने देखो ऊपर के भाव से खरीद लिया, गिरावट में बेचने से क्या बेनिफिट है, कोई बेनिफिट नहीं। और जो बेचेगा उसको कोई रोक भी नहीं सकता भाई, ठीक है, चाहे कोई भी हो। तो बेचना है वो बेचेगा, लेकिन जो यहाँ पर अपना पेशेंस रखेगा, लॉस नहीं खाएगा, सही रहोगे। अदरवाइज आपकी मर्जी आगे। और बाकी वीडियो को पॉज करके आप लोग डिटेल में पढ़ लेना भी, एक हज़ार न्यू ट्रेनें जो ना भी लॉन्च की जाएगी, ठीक है, इससे आप लोग वीडियो पॉज करके डिटेल में पढ़ लेना। वैसे भी मैंने ये वीडियो के इसके ऊपर जो ना भी कल के दिन वीडियो बना दिया था। तो चलिए भाई ये खबर है, अब जानते हैं भी डिटेल में कल के कैसे हो सकते हैं मूव वगैरह और कहाँ पर फ्रेश एंट्री के माहौल बनेंगे इन दोनों शेयरों में। तो अभी के टाइम आप लोग देखोगे स्टॉक ऊपर के भाव से कंटिन्यूसली टूट रहा है IRCON का, ठीक है, आप लोग देख सकते हो भी। अगर बात करें फ्रेश एंट्री के माहौल, या तो आप लोग इसके अंदर ब्रेकआउट आने दो भाई, जो ब्रेकआउट आएगा वो है दो सौ पैंतीस का है, अगर दो सौ पैंतीस को ब्रेक करके सस्टेन कर जाता है तो उसके बाद फ्रेश एंट्री बन सकती है दो सौ बावन के टारगेट के लिए, स्विंग ट्रेड कर सकते हो। या फिर नीचे में आप लोग देखोगे एक एंट्री का अच्छा माहौल बनेगा कब, जब ये दो सौ सत्रह को नीचे में काट दे और उसके बाद जो नीचे में आ सकता है वो है दो यानी कि दो सौ के नीचे में, ठीक है, यानी एक सौ नब्बे दो सौ के आसपास अगर आए स्टॉक फिर से, जैसे यहाँ पर एक फॉल बना था बिग, उसी प्रकार से यहाँ पर एक करेक्शन आती है मार्केट में, उसकी वजह से स्टॉक टूटे तो वहाँ पर बेस्ट एंट्री के लेवल है। तो ये दो एंट्री के लेवल है, ब्रेकआउट के ऊपर में आएगा एक तो मौका, या फिर नीचे अगर स्टॉक जाता है तो दो सौ और एक सौ नब्बे और दो सौ के बीच में फ्रेश एंट्री के माहौल है। तो यहाँ पर जो अभी एक अच्छी खासी एंट्री, अभी टाइम स्टॉक क्या कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है, ठीक है भाई, कंसोलिडेट कर रहे हैं ना, दो सौ, एक सौ, दो सौ सत्रह नीचे में है, ऊपर में एक सौ, दो सौ पैंतीस है ना, दो सौ पैंतीस को ऊपर में काट कर सस्टेन कर रहे हैं ना, दो सौ सत्रह को नीचे में काट कर सस्टेन कर रहे हैं। तो इसी लेवल के बीच में आपको अभी देखो पैनिक नहीं होना है। जो मैंने अभी आपको दिखाया है, जो लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, ठीक है, रेलवे सेक्टर को लेकर, वो आगे चलकर स्टॉक में भी तेज़ी लाएंगे और रेलवे सेक्टर के अंदर भी काफ़ी अच्छा बूम लाएंगे, लेकिन उसके लिए हमें पेशेंस रखना पड़ेगा। जो हाई प्राइस से स्टॉक को ले बैठे ना भाई, अकेले आप लोग ही नहीं हो जो मार्केट में ट्रेड कर रहे हैं, और भी बहुत सारे भाई हैं, ठीक है। एक आध के जो कमेंट आते हैं ना, वो अकेला नहीं है, और भी बहुत है। तो इसलिए बोल रहा हूँ, सभी से हाथ जोड़ के विनती है, आप लोग जैसा वैसा स्टॉक को रख सकते हो, लॉन्ग टर्म में ग्रोथ लाजमी है, ठीक है। और यहाँ से सपोर्ट मैंने आपको, आपको बता दिए, फ्रेश एंट्री के भी लेवल जो बन रहे हैं वो भी मैंने आपको बता दिए। तो चलिए अब देखते हैं सेकंड स्टॉक। तो यहाँ पर आप लोग देखो भी स्टॉक में भी काफ़ी शानदार रैली हमें देखने को मिली थी। पीछे भी आप लोग एक ज़बरदस्त रैली आई थी ना स्टॉक में, एक फ्रेश बाउंड वीक हाई बना और वहाँ से जो स्टॉक है वो कंटिन्यूसली फॉल हो रहा है अभी के टाइम। तो यहाँ पर जो आपको सपोर्ट लेके चलना है, करंट प्राइस पर खरीदारी की है या फिर ऊपर के भाव से खरीद लिया, ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, तो 342 का सपोर्ट है भाई। अगर इसको नीचे में काटते हुए नजर आए तो एक बार स्टॉक से एग्जिट कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद फ्रेश एंट्री के जो माहौल बनेंगे स्टॉक में वो आप लोग देखोगे 350 के आसपास के हैं। अगर स्टॉक ऊपर के भाव से प्रॉफिट बुकिंग का शिकार होता है, वैसे भी आज भी जो फॉल बना स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग की वजह से हुआ है, और यहाँ से अगर स्टॉक में और गिरावट बनती है, प्रॉफिट बुकिंग का शिकार स्टॉक होता है, तो ये हमें जो अभी 350 तक के नीचे में आते हुए नजर आ सकता है। फिर वहाँ से एक फ्रेश एंट्री का बड़ा मौका होगा। तो ये इसके लेवल रहेंगे, इनके ऊपर फोकस कर सकते हो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, ताकि स्टॉक के रिगार्डिंग कोई भी खबर आगे आपसे मिस ना हो। Thank you for watching the video.